यह जो birds इंडिया में आते हैं, यह जैसे हम highway का use करते हैं, कहीं जाने के लिए, सब्सक्राइब बहरत पूर जा रहे हैं, तो आपके बास highway है, यह पोरलेन वाला इटलेन वाला बन गया है, या कहीं और भी जाते हैं, इनका flyway होता है, वाह, हवा में भी इनका route होता है, पूरा मतलब आप सोचिए कि इतनी दूर, 20,000, 22,000 किलो मिटर दूर से आते हैं इंडिया, तो उनका भी रास्ता बना हुआ है, जो हमें आपको दिखाई नहीं देता है, यह पता होता है, तो वो उसको इस रास्ते के थ्रू आते हैं, और ऐसे जो इनके flyway हैं करीब 9 से 10 हैं, पूर जहां से वेस्ट एशिया, इंडिया और माल्दी पहुचते हैं, और कुछ टाइम तक यह इंडिया में रहते हैं, जब तक यहां पर गर्मी जब शूरू होने वाली होती है, तो यह वापिस अपने, फेवरिबल वेदर के हिसाब से नवी जाना पास्पोर्ट के इनके ज़र जैसे आमोर फालकन है, जो रशिया शाथी, वो बाईस जार किलोमेटर का सफर करके आती है, और यह कपूतर से थोड़ी से बड़ी होती है, मतलब कपूतर कितना बड़ा होता है, आपके इसाब से कहले जी इतना बड़ा, थोड़ावा चुटा कर लिजी, नहीं, कपूतर इ जाती है, वैसे मतलब भारत प्रूबे में दिख जाएंगे, लेकिन इनका मेन जो लैंडिंग जो जो है, जिसको हम कहते हैं, वो नागा लैंड है, और इनके सबसे बड़ी खुबी होती है कि यह पेस्ट कंट्रोल का काम करती है, यह इंसेक्स खाते हैं, तो जब यह उस इल कंगोलिया से आते हैं, तो कितने दूर दूर से पक्षी हमारे देश में आते हैं, और इनकी खुबी है कि यह छे हजार से आठ हजार मीटर पूड़ते हैं, और अगर आप देखें, तो जो हमारा हिमाले है, वो करीब नौ हजार मीटर है, तो अतने हाइट पे पूड़ते है तो यह particular एक आप species की बात करने एक या जादतर जो भी migratory birds होती उनका यही होता है उड़ान का जो level है या सब में बदलता रहता है ने सब में अलग-अलग होता है यह ज़रूरी नहीं है कि एक हाइट पर सब उड़ते हैं जैसे wood sandpiper होता है जो सब आकेटिक्स से wood sandpiper तो जो आकेटिक्स से उड़ते हैं और चिलका और भरतपूर दोनों जगा पर पहे जाते हैं अब आज इन दोनों जगह पे हम बात करेंगे कि जिलका और भरतपूर तो सबसे पहले भरतपूर जब आप जाते हैं जो कि राजस्थान में पढ़ता है और वहां की जो सैंक्सिरी है रिजर्व है उसका नाम है केवला देव खेवला देव करेक्ट ठीक है और बहुत ही खुपसर जंगले में कहूंगा और ये दुनिया का प्रशिद्ध पक्षी विहार है आप कह सकते हैं और अंदर घुमने का एक अलग मज़ा है मैं तो कई बार गया हूँ अब भी गया होंगे मेरे खास तो आप वॉक कर सकते हैं वॉक के अलावा साइक्ल है आप साइक्ल लीजे चैल ले रही है तैलते रही है अगर मान लीजे आपके गुटने में धर्द है जैसा कि कई बार आप कहरते रहते हैं तो वहाँ पर साइक्ल लिक्षा भी है आप वो लीजे घंटे के साब से मिलता है वह बहुत ही जन्मीन उनका वह पीसफुल महौल है महौल है कोई ऐसा नहीं कि जिपसी वगरा है चिल लंपों है वैसा नहीं है हाँ इंसान अब जहां रहेगा थोड़ा वो चिल लाट तो करेगा ही करेगा तो और डालोग तो पुरा कर दीजे इस बार इंसान सबसे वो है आगए आगए वो आएगा कि दर्दी का सबसे गिरा हुआ प्रजाती जो है वो इनसान का है वो अभी आएगए ऐसा और अंदर भरतपुर जाने पर केवला देव इसलिए नैस्नल पार्क उसको कहते हैं क्योंकि अंदर एक शियो जी के मंदिर है केवला देव मंदिर तो इस इस वज़े से भी केवला देव मंदिर उसका नाम है, घाना नैशनल पार्क भी उसे कहते थे, बाद में वो नाम चीज़ा है, विसे ये कौन सा सीजन होता है जब आते हैं, माइगरेशन करके बर्ड्स होता है, ये अक्टोबर से लेकर के फरवरी तक रहते हैं, लेकिन अब क् से इसी मार रख्ये सब चीज़ों की, और सरदियों में मतलब 300 से साड़े 300 प्रकार की चडिया, माइगरेटी बर्ड्स जो होती हैं, आप भरतपूर में, सुरी, 300 से साड़े 300 चडिया की प्रजाती आप भरतपूर में देख सकते हैं, जिसमें से करीब 230 आपने रिजिजिज न से सकति दीजिए